अगर आप एक नए स्तरका लचीलापन लाना चाहते हैं, तो पहली चीज ये है कि सिस्टम से काफी सारा विशेलापन निकालना होगा। अगर आप सिर्फ पानी का आहार या शहद और पानी का आहार लें जो आपको परियाप्त उर्जा देगा। अगर आप पहले से ही बहुत पतले नहीं हैं, अगर आप थुड़ा वजन कम कर सकते हैं, अगर आप शहद डालेंगे तो आपका वजन भी कम नहीं होगा। तो शहद एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है जो लोग यौगे का भ्यास कर रहे हैं उनके लिए शहद का सेवन अच्छा है शहद उन सबसे अच्छी चीजों में से एक है जिनका आप सेवन कर सकते हैं मांसिक्स्थिर्ता, शारिरिक खुशाली, जीवन शक्ती इन सभी चीजों को काफी हद तक बढ़ाया जा सकता है सिर्फ रोजाना शहद के सेवन से शहद इस धर्ती पर पाया जाने वाला एकलौता पदार्थ है जिसकी रासाइनिक संरचना लगभग इनसान के खून की संरचना की तरह है अगर आप कुछ चीजें बदल दें तो ये लगभग खून जैसा है शहद का दैनिक सेवन आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत कुछ कर सकता है खासकर वो लोग जिन्हें अधिक बलगम की समस्या है या आपके दिल के लिए बहुत अच्छा है या आपके मन को सतर्क रखता है और ये बहुत उरजा देता है तो हर दिन शहद का सेवन बहुत कुछ कर सकता है खासकर अगर आपके बढ़ते बच्चे हैं तो उन्हें रोज शहद का सेवन करना चाहिए ये उनकी बुद्धी और हर तरह के विकास के लिए बहुत कुछ करेगा सफेद कद्दू भी सफेद कद्दू और शहद दोनों चीजें एक साथ मिलकर बच्चों के लिए एक शांदार आहार है उनकी बहुत धिक शमता को बढ़ाने के लिए आपको इसे हलके गर्म पानी में डालना चाहिए उबलते गर्म पानी में नहीं अगर आप इसे गर्म पानी में डालते हैं तो ये एक प्रकार का एंजाइम तयार करता है जो शहद में एक खास तरह का बरताव करता है जिससे इसमें शरीर से वजन हटाने की प्रवृत्ति आ जाती है अगर आप इसे ठंडे पानी में डालते हैं तो ये एक अलग तरह से बरताव करता है और ये शरीर का वजन बढ़ा देता है ऐसा नहीं है कि कुछ चम्मच शहद जो आप ले रहे हैं उससे आपके शरीर का वजन बढ़ रहा है आपके सोखने की दर ऐसी हो जाती है कि आपका वजन बढ़ सकता है तो शहद के सिस्टम पर अलग असर होते हैं अगर इसका यूँ ही सेवन किया जाए तो इसका एक तरह का असर होता है अगर इसे ठंडे पानी के साथ लिया जाए तो इसका अलग असर होता है अगर इसका सेवन गर्म पानी के साथ करें तो इसका अलग तरह का असर होता है यहां हम इसका सेवन गर्म पानी के साथ करना चाहते हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि इस सिस्टम खुल जाए अगर आप सिर्फ सिहत बनाना चाहते हैं जैसे अगर कोई एनेमिक महसूस कर रहा है एनेमिया का मतलब है एक स्थर पर खून में लोहा कम हो गया है मतलब आपकी ताकत कम हो गई है ठीक है? आपके शरीर की मजबूती कम हो गई है आप ठकावट महसूस करेंगे बिना किसी कारण के ठकावट क्योंकि जब जरूरी लोहा नहीं होता है तो शरीर के हिस्सों तक ऑक्सिजन ले जाने की आपकी क्षमता कम होती है इसका मतलब है कि आपका शरीर, आपका दिल, आपका मस्तिश्क सब कुछ कम स्तर पर काम करेगा क्योंकि आपके पास परियाप्त ऑक्सिजन नहीं है तो इसे ठीक करने के लिए एक आसान चीज ये है कि आप रोजाना गर्म पानी में थोड़ा सा शहद मिला कर पिएं और आप देखेंगे कि धीरे धीरे आपकी RBC की मात्रा बढ़ जाएगी अगर खून में ऑक्सिजन ज्यादा है तो अचानक आपको उर्जा का विसफोर्ट महसूस होगा अचानक सब कुछ सक्रिय है, शरीर की पुनर जीवन प्रणाली बहतर है, मृत कोशिकाएं जल्दी जल्दी बदल रही है शरीर में आप जो आलस महसूस करते हैं वो काफी कम है, तो शेहद का सेवन रक्त संचार प्रणाली में एक तरह का संतुलन लाएगा जो योगा अभ्यास करने वालों के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि आप कुछ तरीकों से शरीर कुछ सीमाओं से आगे धकेल रहे हैं इससे सिस्टम में फैलाव आता है ताकि जब आप साधना करते हैं तो एक चीज ये है कि ये मासपेशियों में लचीलापन आने के परिणाम स्वरूप आप सिस्टम को धीरे धीरे एक अधिक शक्तिशाली संभावना में बदल सकते हैं